असलाम अलीकुम वेलकम डियर स्टूडेंट्स जैसा कि क्लास फॉर्थ में हैं किस तरह यानि क्लेंडर को हम कैसे समझेंगे या कौन सी डेट है उस चीज को समझने के लिए हमने लास्ट वीडियो में उसमें बात की थी कि अगर आपने वो वीडियो अच्छे से देखा होगा तो आपको बहुत सी चीज में उसमें समझ आगी होंगी तो आज हम गे फाइंडिंग आउर देट बिफोर आफ्टर सम डेज यानि डेट हम कैसे फाइंट करेंगे के पहले यानि आज की तारिख से इतने दिन पहले कौन सी तारीख थी या आज के इस तारीख से इतने दिन बाद कौन सी तारीख कौन सा दिन होगा ठीक है तो वैसे है वाट डेट इस टॉन्टिफोर डेज आफ्टर सेंटी जैन्वरी सत्रा जन्वरी से चुब्यस दिन पहले कौन सी डेट सत्रा जन्वरी के चुब्यस दिन बाद कौन सी डेट होगी जैन्वरी सेंटी जो है सत्रा जन्वरी उसके चुब्यस दिन बाद कौन सी डेट होगी तो सबसे पहले हमने देखना है कि जैन्वरी के कितने दिन हमारे पास है डेज इन जैन्वरी ठीक ना जैन्वरी में कितने है हमारे पास 31 है इस तरह को पता है 31 डेस जैनुरी में 31 में से 17 डेस लेस करने क्योंकि 17 के बाद का में मालूं करने है 31 में से 17 कम किये 17 दिन उसमें कम होगे 17 दिन तो वो रह गया 14 रह गया ठीक थर्टी वान मॉइनस 17 ठीक वन से 17 तो नहीं निकलेगा इतले से नहीं होगा सब्चेक्ट नहीं होगा तो इस नहीं हो वन है वन में से बारू लिए ठीक यह हमने यह रखा ठीक यह बन के वान एलेवन 11 में से 7 निकल ठीक नहीं किस तरह हम निकला नहीं वह आपको बारा दिखाया है बताया गया है फिर मिया हम बता दे लिए इस तरह जैसे चोटी चोटी डॉट्स यह लिकीरें बनाएंगे लें इसमेंस कितना करना सेवन ठीक है निकल टीक कर दूंगे लेस्ट गया थीउगा फैयोगे प्रफाइब में सेवन तो बज़ कितने बच गया है वाँ टीक है यहां थ्री है फ्री मैंसे वन लेकिन आपको बता है कि थ्री ने एक इसको दे दिया है एम बारू अभी टृकर है कि रहा है ठीग है अब तू में से ओन रहा है यह बच्क ए 40 इस को मतल्ब जैनवरी के आगे आगे अरहसा कितने हैं ट्वोंटी 4 हैं तो अब फेबर वरी के आज तो फेबर varieties मैंसे 24 days में से 14 last करेंगे तो 24 24 है 24 हमारे को months cool days यह उन में से 14 हम ने जैनावरी को less किये सब जितने है जितने total days है हमारे पास 24 है उन में से 14 हम को less करने किसके जो आरड़ी January के हमारे पास तो 24 में से हम ने 14 को less किया तो यह हम यहां ऐसे लिखेंगे 24-14, 4 में से 4 हमने लेस किया, 4 में से 4, 0, ठीक है न, 2 में से 1, 10 डेज उसका मतलब फैबरवरी में, फैबरवरी में कितने डेज हैं, 10 डेज हैं, तो अब हमने यह देखना है, So the day 24 days after 17th of January is 10th February, तो फैबरवरी के 10 days हैं, वो 1st से शुरू होगा, 1st February से, 1st February यह एक फैबरवरी से होगा, 1st February से होगा, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, तो अब 10th February को जा किये, कितने डेज आगे, 24, यह 17th of January के बाद, जो January के इसमें 14 days आएंगे, अब 10 डेज ओर रहेगे, वो 10 डेज आएंगे, फेबरवरी के, वो फेबरवरी के 10 डेज कब तकाएंगे, 10 अफेबरवरी तकाएंगे, इस गएबरी के 10 डेज आएंगे, शेयन मार्च श्री तकाएंगे, जीर हीरीय मेस के और मार्च शेयन सियों न या सिया ideia ङए उपे और मार्च में पारी् सक्याध साय बिर्फिये । कितने दिन डूनने हैं सारक कितने हैं 14 14 में से 6 मार्ज इसपा कर सकते हैं, या सारक कितने हैं 13 में सब्सक्राइब तो यहां तक समझा आपने, अब यहां क्या है, हाँ, एक बात हमें तेहां रखनी है, एक बात हमें ख्यार रखनी है, कि कभी भी कोई भी सही काम करना हो, कोई भी अच्छा काम करना हो, कोई भी नेकी करनी है, तो नेकी करने के लिए कोई ना मुनासिब वक्त नहीं होता है, नेकी के लिए, अच्छे काम के लिए हर वक्त मु अज़िए यह ही करने करने हो तो यह नहीं नहीं सोचने है तो कहाता। कि जबुक ही नियक抦ाने अच्छा काम करने का ख़्यार आता है वह ख्याल जो होता है तिल में फिंटा ज ними एकल भूधा होती है जोवेmost अबहार अहज भूधा होतीgar होतीन वह मैंहमान होता तो फिर वो बारबाद पिर नहीं आता है इसलिए जब भी मौका मिले जब भी चैनस मिले तो नेकी अच्छा काम अच्छी बात करने के लिए कोई वो रांग वक्त कोई बलत वक्त नहीं है पमेद करते हैं अच्छे बनेंगे अच्छे कम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक अपना ख्यार रखिएगा अल्ला हाफिज